अगला सवाल है सुमित आनन्द का दिली से रतन इंडिया पावर पर इनका सवाल है तेरा सुशियर्ज नौर पैसी पैसे के बाव पर 10 रुपे के आज पास ट्रेड करें प्राफिट्स में हैं बाहर आ जाएं ये पिर होड रखें सुमित एकजिट कर लीजे मुझे नहीं लगता स्टॉक में अभी फिलाल कोई बड़ी कोई न्यूज जनरेट हो रही है बड़ा कुछ स्ट्रेंड देखने को मिल सकता है अगर इनको होल्डी करना है तो बिल्कुल ट्रेलिंग एसल के साथ होल्ड करें 10 रुपे 10 पैसे का स्टॉप ल साथी अदानी पोर्ट के भी 350 शेयर्स हैं इनके पास भाव पर गौरांट क्या सला होगी दोनों पर शाक्ष्री मारूती पर बने रहे हमारी कावरेज है साल देड़ साल के नजरिये से 4,450 के लक्षन दारेट सूपते हैं अडानी पोर्ट पर कावरेज नहीं है तो टिपनी नहीं कर पाऊंगा अगला सवाल है अमित मिश्र का बैंगलूरू से हिताची होम्स पर कुरी है बनी फाइफ शेयर्स है चौदासो के भावव पर 1100 के आसपा से भी ट्रेड कर इंफ है नुकसान हो रहा है क्या करना चाहिए सुमित दिपाली एक बाँ स्टोक को होल्ड कर सकते हैं लोड लेवल से इसके अंदर अच्छी रिकवरी देखने को मिली है अगर ये रिकवरी कंटीनू होती है और उपर में अगर 1210 का लेवल ब्रेक करता है तो ये स्टोक के अंदर हमको आने वाले दिनों में वापस से 1400 के लेवल देखने को मिलेंगे तो इनको कॉस्ट के असपास का तो लेवल मिली जाएगा एक्जिट करने के लिए और अगर लॉंग टर्म होराइजर नखेंगे तो देर इस पॉसिबिलिटी स्टोक के अंदर 1500 से 1600 के लेवल दिखा सकता है अगर इनको stop loss ही है तो best stop loss जो अभी समझ में आ रहा है चार्ट को देखते हुए वो है 1110 रुपया 1110 रुपय के SL से होल्ड कर सकते है उपर में जैसे ये स्टोक 1220 का लेवल ब्रेक करेगा तो हमको 1400 से 1500 के लेवल दिखाए नहेंगे आने वाले दिनों में सूरत सीर रजट सुलांकी हमें पूछ रहे हैं आईशर मोटर्स पर सवाल 10 शेर्ज ये होल्ड करते हैं 19,800 पर गौरांग यहां क्या सला होगी जिस तरीके से हम देख रहे हैं मन्त ओन मन्त फिगर्स काफी अच्छे आए हैं जिस तरीके से लॉंचिस भी हो रहे हैं बहत काइंड ओ प्रिस्टवेक्टिस डियो सी बहतरी निवेश है भले उपरी तरपर है जहां से मौझुदा काम कर रहा है बहुत ही मामूली से मुनाफे की गुंजाइश है लेकिन अठरा हजार के नीचे फिर से आता है तो जिसको नए सलीकेशन निवेश करना वो भी करें इन जनाब के पास अगर इनकी जे बिजादत देती है तो और भी जोड सकते है बने रहनी किराय होगी राज है का सवाल है पूने से बहार आज है प्राफेस लेकर या फिर होड़ रखें एक बार होड कर सकते है क्योंकि एकदम लोड लेवल से इसने रिकवरी स्टार्ट करी है स्टॉक अल्मस्ट उपरे लेवल से 100 रुपे के असपर यानी के स्टॉक दुबारा सौ के नीचे यहां 101 के नीचे ट्रेड नी करता है ट्रेडिंग ऐसल के साथ होल करें उपर में टागेड इमिजेटली 125 से 30 130 के ओपर क्लोजिंग देता है तो 150-60 के लेवल दिखने को मिल सकता है जी बिलकुल भावनगर से भावेश ने हम काफी नुक्सान में क्या करें विल हमारी यहां पर अनफोर्चनेटली कवरेज नहीं तो विशेश रूप में में टिपनी नहीं कर पाऊंगा और हाली में कुछ IPO जो लिस्ट हुए वहाँ पर थोड़ा बहुत रुजान नकाराकमग बनाए अनफोर्चनेटली इससे ज्यादा में कुछ नहीं क्या पाऊंगा है जी अगला सवाल है अमर का बरेली से कोल इंडिया पर इनके कोवेस्टिन है सब्सक्राइब कर रहा है अभी नुक्सान में है क्या करें कोल इंडिया को लेकर यह होड़ रखें दिपाली में से पूचा है सवाल जी दिपाली स्टॉक तो अच्छा है इन्होंने बस खाली प्रॉब्लम ही है कि बहुत ही उपर के लेवल्स पर स्टॉक ले लिया है अभी एकदम लोवर लेवल्स पर ट्रेड कर रहा है गबराने के जरूत नहीं है कंपनी अच्छी है डिविडेंड भी अच्छा देती है अगर होल्ड करेंगे तो आने वाले समय में इनको प्रॉफिट मिल सकता है बस इनको एवरेज करने के लिए 310 के लेवल्स मिल जाते है तो बहापे यह एवरेज भी कर सकते है उपर में य सब्सक्राइब के लिए 340-350 के उपर क्लोजिंग देना स्कार्ट करेगा तो यह स्टॉक के अंदर वापस से हमको 400-4747 के लेवल देखने को मिलेंगे स्टॉक के उपर होल्ड के सला रहेगी होल्ड करने की सला है कच से भवीन ने हमें सावाल पूचे हैं दोशेंस अदोशे 60 के भाव पर और HDIL की 206 है 85 के भाव पर गवराग वेल नंतराज में तो टिपनी नहीं करूंगा HDIL पर जो मैंने DLF के लिए कहा था वो ही मेरे ख्याल से कवायत होगी और रियल इस्टेट्स हेक्टर में जो जिकर किया गोदरिश वापर्टीज मेंदर लाइफ स्पेस शोबा लेमेंटेड अबराय रियलेटी प्रेस्टिज इस्टेट्स यह भैतर विकल्प है चले रहे आपको दी गई है रियल्टी स्टॉक्स पर